तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं most expected questions of class tenth CBSE. CBSE में जो इस साल के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन साबित हो सकते हैं उनकी हम बात करेंगे। और मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ कि जो भी क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे वो या तो डायरेक्टली या फिर थोड़ी बहुत ही लैंग्वेज चेंज होके उनके आपके एग्ज़ाम में सीधा पूछे जा सकते हैं। तो हम शुरू करेंगे यहाँ से लाइफ प्रोसेस से। तो लाइफ प्रोसेस में जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होंगे, पहले तो हम क्वेश्चन के बारे में और साथ में उनके आंसर आपको कैसे लिखने हैं और कहाँ से आपको आंसर मिलेगा वो भी हम बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं नंबर एक क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन आ रहा है, what is the site of photosynthesis in plants, where do plants get each of the raw materials required for this process. तो यहाँ पर इसका आंसर जो हो जाएगा कि साइट कौन सी है, ये तो हो जाएगा आपका क्लोरोप्लास्ट। ठीक है कि भाई साइट कौन सी है, क्लोरोप्लास्ट है। और where do plants get each of the raw materials required for this process, तो कहाँ कहाँ से मिलती है भाई? तो रॉ मटेरियल आपको पता होना चाहिए पहले कौन कौन से होते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ठीक है, ये कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से मिलेगी, ये एटमॉस्फेयर से मिलेगी, ठीक है। और सनलाइट है, सनलाइट कहाँ से मिलेगी, सनलाइट सन से, सन से आएगी, ठीक है, सन से मिलेगी। वाटर, वाटर कहाँ से मिलेगा, वाटर मिलेगा सोयल से मिलेगा, ठीक है, सोयल से, ग्राउंड से मिलेगा। और क्लोरोफिल जो है क्लोरोप्लास्ट में पहले से ही, मतलब लीफ में पहले से ही प्रेजेंट होता है। तो ये तो रहा पहला क्वेश्चन, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की। दूसरा क्वेश्चन आ रहा है, write the difference between parasitic and saprophytic nutrition. तो ये देखो पैरासिटिक और सेप्रोफिटिक ये दोनों ही हिट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, जो हिट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन होता है, आपने एग्जाम अभी पढ़ा होगा अपने चैप्टर में कि एक ऑटोट्रॉपिक होता है, एक हिट्रोट्रॉपिक होता है। तो हिट्रोट्रॉपिक के सब टाइप्स हैं, ये टाइप्स हैं इसके हिट्रोट्रॉपिक के, पैरासिटिक और सेप्रोफिटिक। तो पैरासिटिक जैसे, जैसे मान लीजिए बैक्टीरिया है, जैसे मान लीजिए कसकटा बेल है, या फिर सिर में जो, आ, जो जुएँ वगैरह हो जाती है वो भी पैरासाइट के एग्जाम्पल है। और सेप्रोफिटिक में क्या आ जाएंगे, जैसे फंगस वगैरह आ जाती है अपनी, ठीक है। सेप्रोफिटिक में जो, the organism which are growing on dead and decaying organic matter, इनके ऊपर जो ग्रो करते हैं उनको सेप्रोफाइट बोलते हैं, ठीक है। तो एक ये रहा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन आ रहा है, write the events occurring during the process of photosynthesis. तो ये आपको जो एनसीईआरटी आप जब स्टार्टिंग में खोलते हैं तो वहाँ पर जो चैप्टर है लाइफ प्रोसेस का, तो जहाँ फोटोसिंथेसिस स्टार्ट हो रही तो वहाँ पे पॉइंट में तीन पॉइंट दिए हुए हैं, वन टू और थ्री करके, वो तीन पॉइंट आपको लिखने हैं यहाँ पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ रहा है, what is photolysis of water. तो बेटा ये इसी के अंदर आ जाता है, जो ये तीन पॉइंट्स हैं उनमें से एक पॉइंट फोटोलाइसिस भी होता है। ये इसका, इसमें आप क्या लिखोगे, दो नंबर का आ सकता है एग्जाम में, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
इसमें आप लिख सकते हो कि the breakdown of water molecule by sunlight, sunlight से वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन, और साथ में ये रिएक्शन आप लिख देंगे वहाँ पर कि वाटर है, वाटर जो है सनलाइट से क्या होता है, ब्रेकडाउन होगा इसका, लाइट रिएक्शन के दौरान होता है ये चीज़। तो इसमें प्रोटॉन निकलते हैं, जैसे हाइड्रोजन को प्रोटॉन बोलते हैं, और इलेक्ट्रॉन्स, और साथ में क्या निकलती है, ऑक्सीजन लिबरेट हो जाती है लाइट रिएक्शन में। तो ये रिएक्शन आपकी आ जाएगी फोटोलाइसिस ऑफ वाटर में। किसी भी चीज़ में दिक्कत हो तो हमारे प्लेलिस्ट में जाएं और Life Processes की से रिलेटेड जितनी भी वीडियो हैं आप उनको देखें, आपको सभी डाउट क्लियर होंगे, सारा सिलेबस वहाँ पे दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, write the function of stomata. तो स्टोमेटा टाइनी पोर्स होते हैं जो लीफ के अंदर प्रेजेंट होते हैं, और इनके जो फंक्शन होंगे आप लिखोगे गैसेज एक्सचेंज, गैसेस एक्सचेंज में लिख दोगे, ठीक है, गैसेस एक्सचेंज करते हैं, और साथ में ट्रांसपीरेशन, ठीक है। ये सब आपको हमारी वीडियो में मिल जाएगा। अभी मैं यहाँ पर बता रहा हूँ कि आपको क्वेश्चन के आंसर्स कहाँ से मिलेंगे, ठीक है। तो ये दो आप सीधा फंक्शन सीधा पॉइंट में लिखें, कोशिश करें कि क्वेश्चन के आंसर आप पॉइंट्स मिल दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain with the help of a diagram how do amoeba obtains its food. तो डायग्राम की हेल्प से बताना है कि जो अमीबा है वो किस तरीके से अपना फूड लेता है। तो पहले आप यहाँ पर आप एक सीधी लाइन लिखेंगे कि अमीबा जो अपना फूड लेता है वो एंडोसाइटोसिस की प्रोसेस से लेता है, यानी कि amoeba obtain its food by the process of endocytosis. Endocytosis, तो पहले तो आप ये लिखेंगे एंडोसाइटोसिस, फैगोसाइटोसिस भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको एक डायग्राम मिलेगा एनसीईआरटी में, ठीक है, अमीबा का इस तरीके से वो फूड लेता हुआ, इस तरीके से फूड लेता हुआ, ऐसे इस तरीके से ऐसे ये फूड ले रहा है, यहाँ पर इस तरीके से वो फूड वैक्यूल बन जाता है अंदर, इस तरीके से आपको एक डायग्राम मिलेगा, तो सेम हेडिंग में मिलेगा अमीबा कैसे फूड अपना ऑब्टेन करता है, ये एनसीईआरटी मिल जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट की बात करते हैं, mention any one point of difference between pepsin and trypsin. तो पेप्सिन और ट्रिप्सिन दोनों ही प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स हैं, लेकिन पेप्सिन जो है ये स्टमक में गैस्ट्रिक जूस में होता है, यानी कि स्टमक में रिलीज होता है, और ट्रिप्सिन जो है ये पेनक्रियाज से रिलीज होता है, पेनक्रियाज से सीक्रेट होता है, और कहाँ पर, इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ये सीक्रेट होता है। यानी कि दोनों प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम है, लेकिन पेप्सिन जो है स्टमक के अंदर रिलीज होता है गैस्ट्रिक ग्लैंड से, और ये जो ट्रिप्सिन है ये इंटेस्टाइन में सीक्रेट होता है, पेनक्रियाज से आता है ये, ठीक है। आगे बात करते हैं, what is the role of saliva in the digestion of food. तो जो सलाइवा का जो रोल है फूड के डाइजेशन में वो क्या है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी क्वेश्चन। तो ये क्या करता है, जो फूड के अंदर हमारी जो स्टार्च होती है, स्टार्च क्या है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट, इसको क्या करता है ये माल्टोज में माल्टोज में कन्वर्ट कर देता है। और माल्टोज क्या होती है, शुगर होती है, यानी कि सिंपल कार्बोहाइड्रेट टेस्ट में मीठी लगती है। और जो ये स्टार्च होती है ये स्वीटलेस यानी कि फीकी होती है टेस्ट में, डाइजेस्ट होने के बाद में क्या होता है, शुगर में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि ये क्या करता है हमारी मुंह के अंदर अबाउट थर्टी परसेंट स्टार्च को डाइजेस्ट कर देता है। इन सभी के आंसर टॉपिक वाइज आपको हमारी वीडियो मिल जाएंगे, वहाँ पर आप देखें, मैं जैसा कि पहले भी कहा। शॉर्ट नोट्स में आ रहा है पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, ये एलिमेंट्री कैनाल का मूवमेंट है, ये भी आपको हमारी वीडियो मिल जाएगा या एनसीईआरटी से आप देख सकते हैं। पुश एंड फॉरवर्ड मूवमेंट होता है ये, push and forward, push and forward movement of, forward movement of alimentary canal, ठीक है, ये आप लिख दें एलिमेंट्री कैनाल। अगला शॉर्ट नोट आता है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, या क्वेश्चन इस तरीके आ सकता है कि how fats are digested in our body, हमारी बॉडी में कैसे होते हैं। तो जो लाइपेज एंजाइम होता है वो डायरेक्ट हमारी फैट पे एक्ट नहीं कर पाता, उसके लिए क्या करना पड़ता है, पहले उसको जो फैट है बड़े बड़े ग्लोबुल्स है उनको तोड़ना पड़ता है। तो ये भी आपको हमारे वीडियो में इसका आंसर मिल जाएगा। अभी हम बात कर रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। लिम्फ, ये कलरलेस फ्लूइड होता है, ठीक है, आरबीसी नहीं होती इसके अंदर। हीमोडायलाइसिस, ये भी आपको मिल जाएगा आराम से। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस शॉर्ट नोट्स के बारे में हमने बता बात की यहाँ। एक आ रहा है पाइलोरिक स्फिंक्टर, ये आपको कहाँ मिलेगा, ये डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर मिलेगा, ठीक है। और ये आप ये होता कहाँ है, जो स्टमक और इंटेस्टाइन होती है उनके बीच में एक वाल्व की तरह काम करता है, यानी कि ये छोटे छोटे मतलब इंटरवल्स, यानी कि तो कम कम टाइम के बीच में ये क्या करता है, स्टमक से पार्शियली डाइजेस्टेड फूड को इंटेस्टाइन में पहुंचाता है, मतलब बीच में हेल्प करता है। अगला आ रहा है write the three components of gastric juice and their function. तो यहाँ पे तीन कंपोनेंट की बात करेंगे आप, इसमें आ जाएगा आपका म्यूकस, ठीक है, एच सी एल एंड पेप्सिन, इनके बारे में आप लिखने हैं, ठीक है। ये भी आपको मिल जाएगा हमारी वीडियो में, वीडियो का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आई बटन में भी मिल जाएगा। अगला आ रहा है how small intestine design to absorb digested food, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, विलई के बारे में लिखना है। तो विलई फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होती हैं जो इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होती हैं। उसके बाद आ रहा है कि what are the different ways in which glucose is oxidise to provide energy in various organism. तो आप एनसीईआरटी में देखेंगे इस तरीके से आपको तीन तीन आपको एरिया दिखाई देंगे कि भाई ग्लूकोज है पहले ग्लाइकोलाइसिस में और उसके बाद में तीन तरीके से यहाँ पे डाइजेस्ट हुआ है। तो ये फ्लो चार्ट बनाना है आपको, सिर्फ फ्लो चार्ट बना देंगे काफ़ी है, इनफ होगा, अच्छे आपको मार्क्स मिल जाएंगे यहाँ से।
अगला क्वेश्चन आ रहा है, write the main differences between aerobic and anaerobic respiration. तो इसमें आपको कम से कम चार चार डिफरेंस आपको लिखने हैं इसमें, ठीक है, एरोबिक और एनारोबिक में। एरोबिक जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है, एनारोबिक जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में होता है। कम से कम चार चार आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन आ रहा है, how are the lungs design to maximise the exchange of gases. ठीक है, तो यहाँ पर आपको एल्वियोलाई के बारे में लिखना है। ये सब आपको हमारी वीडियो में मिल जाएगा, आप हमारी वीडियो की प्लेलिस्ट चेक करें। एल्वियोलाई के बारे में लिखना है। Explain the process of double circulation in human heart, why it is necessary. भाई डबल सर्कुलेशन के बारे में बताना है। हमारे हार्ट में चार चैम्बर होते हैं, ठीक है, चार चैम्बर होते हैं, ऑरिकल होते हैं दो ऊपर के, एक लेफ्ट और एक राइट, और वेंट्रिकल होते हैं लेफ्ट और राइट। इस तरीके से आपको इस तरह का फ्लो चार्ट बना के आप इसको डबल सर्कुलेशन को एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, how does water in plants reach the tree top. Tree top पे कैसे पहुंचेगा, इसके, इसको आप सुने ध्यान से। तो इसमें आपको क्या करना है कि भाई जैसे एक प्लांट है तो प्लांट की जो रूट्स होती हैं वहाँ से प्लांट के बिल्कुल ऊपर तक कैसे पहुँचेगा। भाई ग्रेविटी भी काम करती है, तो ग्रेविटी के तो अपोजिट काम करेगी, तो ये कैसे जाए ऊपर। तो इसके लिए क्या करना है, इसके लिए क्या होता है कि यहाँ पर दो चीज़ें, दो पॉइंट में आप करेंगे इसको। एक तो लिखेंगे आप रूट प्रेशर, पहला पॉइंट हेडिंग डाल के रूट प्रेशर को एक्सप्लेन करेंगे किसके थ्रू होता है। दूसरा ट्रांसपिरेशन पुल, ट्रांसपिरेशन पुल, ठीक है, इन दो को एक्सप्लेन करेंगे। ये, ये भी इसकी पूरा पूरा जो है आपको आ, हमारी वीडियो मिल जाएगा, और नोट्स भी आपको इस लाइफ प्रोसेस के पूरे नोट्स भी हमें मिल जाएंगे। अगर आपको चाहिए तो आप मुझे मैसेज करें, ठीक है, इंस्टाग्राम पे मैसेज करें, आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आपको मैं सीधे सीधे पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, What are the components of the transport system in human beings. तो ह्यूमन बींग्स में भाई क्या होता है, एक तो हार्ट हो गया अपना, सबसे पहले हार्ट हो गया, हार्ट के बाद में क्या होगी भाई, हार्ट से ब्लड लेके जाएगा, ब्लड वेसल्स आएंगी, ठीक है, ब्लड वेसल्स आएंगी, उसके बाद में क्या आ जाएगा, ब्लड आ जाएगा, ठीक है। तो इनको क्या करना है, इनको आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करना है इन तीनों को हेडिंग बना के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, write the name of structural and functional unit of kidney. तो किडनी की सीधा आंसर लिखोगे आप, एक वर्ड में आंसर लिखोगे नेफ्रॉन्स। तो nephrons are the structural and functional unit of kidney. Also explain the excretory system in human beings. तो इसके अंदर आपको क्या करना है, आपको इस तरीके का जो डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है, किडनी का, वो किडनी का जो डायग्राम है इस तरीके से आपको वो बनाना है, ठीक है, इस तरीके से आपको दिया हुआ है। तो यहाँ पर ये किडनी है, ये यूरेटर्स लिखेंगे आप इनको, ठीक है, और ये यूरिनरी ब्लैडर और ये यूरेथ्रा, इस तरीके का डायग्राम बनाना है आपको। ये तीन नंबर का क्वेश्चन अलग से भी आ जाता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, explain the process of urine formation and how it is regulated. इसका ये जो सेकंड पार्ट है ये काफ़ी पूछा जाता है। तो यूरिन का जो फॉर्मेशन है इसमें तीन स्टेप्स आएंगे, आपका ये भी नोट्स में मिल जाएगा मेरे और वीडियो में भी मिल जाएगा आपको, अगर वीडियो देखते हैं आप तो। इसमें आपको क्या करना है, एक तो फिल्ट्रेशन आता है, ठीक है, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है, ठीक है, एक होता है रीएब्जॉर्प्शन, रीएब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है, और एक, एक होता है यहाँ पर सीक्रेशन। तो ये तीन स्टेप को आपको एक्सप्लेन करने हैं। और हाउ इट इज़ रेगुलेटेड, तो आपका जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी जो होती है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी एक हार्मोन सीक्रेट करती है, प्रोड्यूस नहीं करती, सीक्रेट करती है। प्रोड्यूस तो हाइपोथैलेमस करता है, तो सीक्रेट करती है, उसका नाम है वैसोप्रेसिन। वैसोप्रेसिन इसका नाम है, जिसको क्या बोलते हैं, एडीएच भी बोलते हैं, एंटी डायूरेटिक हार्मोन भी इसको कहते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, ये रेगुलेट होती है। इसका पूरा पूरा डिटेल आपको मिल जाएगी हमारे नोट्स में और वीडियो के अंदर। अगला क्वेश्चन आ रहा है, why it, why is, uh, is the rate of breathing in aquatic organism much faster than in terrestrial organism. इसका आंसर आपको एनसीईआरटी के अंदर आराम से मिल जाएगा अगर आप पढ़ते हो। फिर भी बता देता हूँ कि एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म जो है वो क्या करते हैं, डिजोल्व फॉर्म में, वाटर के अंदर जो डिजोल्व फॉर्म में जो ऑक्सीजन है उसको क्या करना पड़ता है, उसको निकालना पड़ता है। तो उसको एनर्जी ज़्यादा स्पेंड करनी पड़ती है। एक्वेटिक जो, जो गिल से सांस लेते हैं पानी के अंदर, जैसे फिश वगैरह, तो वहाँ से करना पड़ता है। तो इसलिए उनको ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ती है, इसलिए इनका रेट जो होता है ब्रीथिंग का वो फास्ट होता है। लेकिन टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म, टेरेस्ट्रियल मतलब जो लैंड पे रहने वाले, जैसे हम हैं या और बहुत से एनिमल्स हैं जो लैंड पे रहते हैं, उनको क्या है फ्री स्टेट में, मॉलिक्यूलर स्टेट में क्या ऑक्सीजन मिल रही है, कोई पानी में घुली हुई तो है नहीं, तो हमें, हमें तो क्या करना है, डायरेक्ट ऑक्सीजन को लेना है, तो हमें इतना कोई एनर्जी को स्पेंड नहीं करना पड़ता, इसलिए हमारा जो, अ, ब्रीथिंग रेट है, सांस लेने का जो रेट है वो इतना तेज़ नहीं होता जितना, अ, फिश वगैरह का होता है, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म का होता है, ठीक है। तो ये थे। लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि give reason why rings of cartilage are, are present in the throat. भाई थ्रोट जो होता है गला, वहाँ पर जो आपका ट्रैकिया जो विंड पाइप है उसके ऊपर क्या होती है, कार्टिलेज की रिंग बनी होती है सी शेप की ऐसे, ठीक है। अब ये क्या करती है, इनका रोल पूछा हुआ है कि क्यों प्रेजेंट होती हैं, ये भी आपको नोट्स में मिल जाएगा हमारे, ठीक है। और ये रेस्पिरेशन का टॉपिक है, रेस्पिरेशन में मिलेगा। अगला जो है epiglottis, sorry glottis is guarded by epiglottis. तो यहाँ पर देखो जैसे ये विंड पाइप है, ऐसी साइड में क्या होता है, एक ये, एक ये फूड पाइप है, एक ये विंड पाइप है, इस तरीके से होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, एक कार्टिलेजिनस फ्लैप होती है कैसे ऊपर की तरफ, तो ये, ये इसको बोलते हैं एपिग्लॉटिस, एपिग्लॉटिस, एपिग्लॉटिस इसको बोलते हैं। और ये जो ओपनिंग है यहाँ पर इसको बोलते हैं ग्लॉटिस, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं कि ग्लॉटिस के ऊपर ये जो एपिग्लॉटिस ये फ्लैप है, ढक्कन की तरह जो है ये, ये क्यों प्रेजेंट होता है यहाँ पर, तो ये भी आपको नोट्स में और हमारी वीडियो में मिल जाएगा।
ठीक है। उसके बाद आता है walls of ventricles thicker than the auricles. जो भाई हार्ट होता है, हार्ट के अंदर चार चैम्बर होते हैं, तो जो ऑरिकल भाई ऊपर के ऑरिकल होते हैं लेफ्ट और राइट, ठीक है, ये राइट और ये लेफ्ट, ऐसे वेंट्रिकल होते हैं नीचे। तो ये पूछ रहा है कि ये जो इनकी वॉल है, ऑरिकल की जो वॉल है इस तरह की, ये ये वेंट्रिकल की वॉल तो ज़्यादा थिक होती है इनकी, लेकिन इनकी होती है कम थिक, ये पतली होती है, वेंट्रिकल की मोटी होती है, क्यों? इनका रीज़न बताना है आपको। तो ये थे टॉप जो ट्वेंटी दो हज़ार इक्कीस, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के लिए जो ट्वेंटी वन क्वेश्चन थे, टॉप ट्वेंटी वन इस चैप्टर के ये थे। और एक अलग से आप अगर क्वेश्चन देखना चाहते हो तो इसको आप देखना, ये आप अपने आप देखना, in which form the plant synthesize their food and in which form they store it. तो प्लांट सिंथेसाइज किसके, चलो मैं ही बता देता हूँ प्लांट किस फॉर्म में सिंथेसाइज करते हैं, ग्लूकोज की फॉर्म में करते हैं, C six H twelve O six, और इसको किस फॉर्म में स्टोर करते हैं, स्टार्च की फॉर्म में स्टोर करते हैं। तो ये एडिशनल क्वेश्चन था। तो टॉप 21 क्वेश्चन यहाँ पे 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए ये थे, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम बात करेंगे अगले चैप्टर के क्वेश्चंस की। Thank you.